नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, छत्तीसगढ़ वन विभाग में Acf और रेंजर भर्ती का विज्ञापन निकल चुका है और आज से फॉर्म भराना भी स्टार्ट हो गया है, जिसकी अंतिम तिथि तीस दस दो हज़ार इक्कीस तक रहेगी। और आपने अगर इसका विज्ञापन वाला वीडियो और योग्यता वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर ज़रूर देख सकते हैं, वहाँ आपको मिल जाएगा। दोस्तों, आज मैं आपके लिए यहाँ पर दो हज़ार सोलह Acf का ओल्ड पेपर लेकर आया हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। दोस्तों, ऐसे ही पीएससी और व्यापम की जॉब नोटिफिकेशन पाने एवं तैयारी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर कर जरूर रखें एवं बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस करें और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे देगा उसको भी जरूर से ज्वाइन करिए। दोस्तों, दो हज़ार सोलह में यह भर्ती निकली थी जिसका एग्ज़ाम यहाँ पर हुआ था, तो वो ओल्ड पेपर मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ, जिसमें सामान्य अध्ययन का यहाँ पर आपको प्रश्न देखने को मिलेगा, जिसमें कि आपका सामान्य अध्ययन, भाषा हिंदी, अंग्रेजी और छत्तीसगढ़ी भाषा, बुद्धिमत्ता परीक्षण और गणित एवं तार्किक के प्रश्न होते हैं। तो आइए नीचे बात करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको दो घंटे ढाई घंटे का समय दिया जाएगा और इसके लिए अधिकतम आपका तीन सौ प्रश्न तीन सौ अंक रहेंगे। तो यहाँ पर टोटल एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें प्रत्येक में दो अंक रहेगा और इसके लिए आपको ढाई घंटे का समय दी जाएगी और आपका यहाँ पर माइनस भी रहेगा। तो आइए नीचे में देखते हैं कि किस प्रकार के यहाँ पर प्रश्न पूछे गए थे। तो सबसे पहले यहाँ पर जो सामान्य अध्ययन है, जिसमें छत्तीसगढ़ के प्रश्न पूछे जाते हैं। पहले छत्तीसगढ़ के क्वेश्चन बहुत ही टफ आता था, तो हो सकता है इस बार थोड़ा छत्तीसगढ़ का क्वेश्चन सरल रहे। तो आइए नीचे बात करते हैं यहाँ पर कि किस तरह के आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन है यहाँ पर पेपर वन भाग एक का सामान्य अध्ययन, आनंदीबाई छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित मराठा शासकों के समकालीन थी। तो यहाँ पर कूट वाइज उत्तर दिया गया है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर एक, तीन और चार, इसमें ऑप्शन है बिंबा जी, परसो जी, चीड़ामणि और वेंकट जी। तो इसमें एक, तीन और चार इसका सही आंसर है। पहले कूट वाला क्वेश्चन पीएससी में बहुत आता था, अभी थोड़ा सा कम हुआ है। दोस्तों, इसमें इंग्लिश में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, जो इंग्लिश वाले हैं वह यहाँ पर इंग्लिश में भी देख सकते हैं। उसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा नंबर। यहाँ पर सत्रह सौ इकतालीस में छत्तीसगढ़ पर मराठा आक्रमण के समय रतनपुर राज्य का कलचुरी शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो इसका सही आंसर होगा दूसरा बी रघुनाथ सिंह, जो सत्रह सौ इकतालीस में छत्तीसगढ़ पर मराठा आक्रमण के समय रतनपुर राज्य का कलचुरी शासक था रघुनाथ सिंह। उसके बाद नेक्स्ट है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार अधिकतम एवं न्यूनतम अनुसूचित जाति वाला जिला निम्नलिखित में से कौन है? इसमें भी कूट वाला क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें पहला है आपका बलौदाबाजार, मुंगेली, सुकमा, नारायणपुर, जांजगीर चांपा। तो आपको सही उत्तर यहाँ पर चुनना है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका डी पाँच और चार, जो कि पूछा गया है कि न्यूनतम अनुसूचित जाति वाला जिला। तो इस तरह आपका ये क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट है, पूरे छत्तीसगढ़ क्वेश्चन मिलेंगे आपको पचास प्रश्न तक। आप क्वेश्चन को देखते जाइए कि किस लेवल का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है आपका Acf रेंजर में, जो कि बहुत ही अच्छा पोस्ट है वन विभाग का। नेक्स्ट है, नथिया नवागांव पर्यटन विश्राम गृह किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर सी होगा, कांकेर। कांकेर में स्थित है नथिया नवागांव। नेक्स्ट है, गढ़िया पहाड़ किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ए, कांकेर जिले में गढ़िया पहाड़ स्थित है। ये क्वेश्चन व्यापम में भी पूछा गया था और पीएससी में भी पूछा गया है। इंग्लिश लैंग्वेज वाले यहाँ पर इंग्लिश देख सकते हैं। और यहाँ पर नेक्स्ट है, हमर छत्तीसगढ़ योजना के अंतर्गत भ्रमण स्थलों में निम्न में से कौन सी जगह शामिल नहीं है? छठवां क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी, यहाँ पर देख सकते हैं पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय। बाकी सब आपका भ्रमण स्थल है। उसके बाद नेक्स्ट है, पंचमुखी विकास कार्यक्रम का संबंध है, इनमें से किसका पंचमुखी कार्यक्रम का संबंध है? तो सातवें का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा शिक्षा गुणवत्ता से संबंधित है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में कौन से बटालियन का गठन केंद्र शासन द्वारा किया जा रहा है? A Bastar battalion, B Surguja battalion, C Salwa Judum battalion या डी कोबरा बटालियन। तो आठवें का सही आंसर क्या होगा? ए बस्तर बटालियन, जो कि केंद्र शासन द्वारा किया जा रहा, रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट है, नीलांचल परियोजना के क्रियान्वयन के लिए छत्तीसगढ़ के किस जिले का चयन किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? इसका सही आंसर होगा बी जसपुर। जसपुर को नीलांचल परियोजना के तहत यहाँ पर चयन किया गया है। दोस्तों, वन रक्षक भर्ती का विज्ञापन जल्द ही जारी होने वाली है। अगर आपने इसके योग्यता सिलेबस की जानकारी नहीं देखे हैं कि इसकी भर्ती किस किस प्रक्रिया से होती है, क्या क्या आपको यहाँ पर शारीरिक दक्षता देना पड़ेगा, तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर देख सकते हैं। और पटवारी का भी विज्ञापन जल्द ही जारी होने वाला है, उसका भी अगर आपने योग्यता सिलेबस नहीं देखे हैं तो नीचे जाकर जरूर देख सकते हैं। नेक्स्ट है, रिक्त स्थान भरिए, जब आइस बादर खाली स्थान सूरज मुँह तो पिस फरिया। तो दस का सही आंसर क्या होगा? बी, इसका सही आंसर क्या होगा? करिया। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, वर्ष 2014-15 में छत्तीसगढ़ राज्य के कुल राजस्व आय में ब्याज भुगतान का प्रतिशत क्या अनुमानित किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ए तीन दशमलव आठ दो प्रतिशत। दोस्तों, इस तरह के यहाँ पर क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं पीएससी में, क्योंकि पीएससी आपका टफ एग्जाम होता है और उसमें सेकेंड ग्रेड अधिकारियों की भर्ती होती है। नेक्स्ट है, वर्ष दो दो हज़ार चौदह पंद्रह के लिए छत्तीसगढ़ राज्य के राजकोषीय घाटा का प्रतिशत अनुमान क्या है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए दो दशमलव सात चार प्रतिशत अनुमानित किया गया था। नेक्स्ट है, राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भाग में वन है? तो वन का क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछा गया है, वन को भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। तेरह का आंसर है ई, इनमें से कोई नहीं।
उसके बाद कौन सी सिंचाई परियोजना बहुउद्देशीय परियोजना है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर क्या होगा? बी, मिनी माता हसदेव बांगो बांध परियोजना। तो छत्तीसगढ़ को आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसमें पचास प्रश्न पूछे जाते हैं और छत्तीसगढ़ के को आपको कवर करने के लिए आपकी जो बुक है आप हरिराम पटेल ले सकते हैं, विशिष्ट अध्ययन, और आपका टुटेजा का भी बहुत अच्छा बुक रहता है, दोनों लेके आप आसानी से पढ़ सकते हैं। उसके बाद है वन क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में छत्तीसगढ़ का स्थान कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा बी, तीसरा स्थान छत्तीसगढ़ का। नेक्स्ट है पंडवानी गायक का कथानक क्या है? सोलह क्वेश्चन है, पंडवानी गायक का कथानक क्या है? तो उसका सही आंसर क्या होगा? बी, महाभारत। पंडवानी में महाभारत यहाँ पर गायन को बताया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है रायगढ़ घराना के नर्तक कौन नहीं है? तो सत्रहवां क्वेश्चन है यहाँ पर, A Birju Maharaj, B Pandit Kartik Ram, C Pandit Phirtu Maharaj या डी पंडित कल्याण दास। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है पंडवानी गायन का कथानक क्या है? तो इसका सही आंसर है बी महाभारत, जो सभी को पता हो, होगा। यहाँ पर पंडवानी गायन जो होता है महाभारत पर आधारित रहता है। उसके बाद नेक्स्ट है रायगढ़ घराना के नर्तक कौन नहीं है? तो आइए यहाँ पर देखते हैं, जिसमें ए ऑप्शन है पंडित बिरजू महाराज, पंडित कार्तिक राम, पंडित फिरतू महाराज, पंडित कल्याण दास। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए पंडित बिरजू महाराज रायगढ़ घराना के नहीं है। नेक्स्ट है कोसलानंद काव्य के रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए गंगाधर मिश्र, जो कि कोसलानंद काव्य के रचयिता हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से ताला गांव में खुदाई में मिली प्रतिमा किसकी है? तो ये सभी को होगा, जो कि बिलासपुर जिले से संबंधित है ताला गांव। पहला है वीरभद्र, दूसरा यम, तीसरा शिवरुद्र और डी है आपका काल भैरव। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी रुद्र, यहाँ पर इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है रायपुर के प्रथम आवासीय विद्यालय प्रयास की स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर बी 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वैदिक काल में छत्तीसगढ़ को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था? तो ए ऑप्शन है दक्षिण कौशल, बी चेदिसगढ़, सी दंडकारण्य, डी गोंडवाना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। वैदिक काल में इनमें से किसी भी नाम से नहीं जाना जाता था। उसके बाद नेक्स्ट है आपका बाईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ प्राचीन स्थापत्य एवं राजवंश से सुलमित है? तो यहाँ पर आप देखिए, तो इसका आंसर को डिलीट किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथन पढ़िए। छत्तीसगढ़ में कलचुरी प्रशासन व्यवस्था राजतंत्र पर आधारित थी। राजा की सहायता के लिए अमात्य मंत्री होते थे। संपूर्ण कलचुरी राज्य गढ़ों में विभाजित था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तेईस का। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए एक दो और आपका तीन सही है, तीनों यहाँ पर सही हैं। नेक्स्ट है चौबीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित शासक रायपुर की कलचुरी शाखा से संबंधित थे। तो चौबीस का आपका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर डी।
जो कि एक, तीन और चार, आपका एक, तीन और चार, ये सब रायपुर की कलचुरी शाखा से संबंधित थे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथन पढ़िए। छत्तीसगढ़ के प्रथम सूबेदार महिपत राव के समय में शासन की सारी शक्तियां आनंदीबाई के हाथों में थीं। बी है सूबेदार विट्ठल राव दिनकर ने प्रशासन में परगना पद्धति लागू की। तीन है सूबेदार बीकाजी गोपाल के समय छत्तीसगढ़ में पिंडारियों ने लूट की थी। तो कूट वाला क्वेश्चन है, इसका आपको सही आंसर बताना है। तो उसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? ए, एक, दो, तीन, तीनों यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, वर्ष 2014-15 में देश के कोयला उत्पादन में छत्तीसगढ़ राज्य का हिस्सा रहा है। तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? सी, 22 प्रतिशत, जो कि 14-15 में देश के उत्पादन में इसका हिस्सा रहा है। कोयले से भी आप देख सकते हैं, लोहे से भी, ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर एग्जामों में। छत्तीसगढ़ राज्य में विश्व स्तरीय लोहा अयस्क किस जिले में नहीं पाया जाता? तो इस सत्ताईसवें का सही आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? इसका सही आंसर डी होगा। छत्तीसगढ़ राज्य में विश्व स्तरीय लोहे अयस्क किस जिले में नहीं पाए जाते हैं? तो यह कोरबा जिले में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य को किस खनिज से सबसे अधिक मूल्य के राजस्व आय प्राप्त होती है? ए लोहा से, बी कोयला से, सी टिन से या डी चूना पत्थर से। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी कोयले से सबसे अधिक राजस्व की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ में ऑटोमोटिव उद्योग नीति लागू है। उनतीसवां क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? सी एक नवंबर 2012 से इकतीस अक्टूबर 2017। ये पुराना करंट अफेयर है, इसमें आपको करंट अफेयर भी शामिल है, उसको भी आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, जो कि छत्तीसगढ़ से संबंधित करंट अफेयर रहेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है, केलो परियोजना में किस जिले को सिंचाई सुविधा का लाभ मिलेगा? ए रायगढ़, बी रायगढ़ एवं जशपुर, सी रायगढ़ एवं जांजगीर चांपा या डी जशपुर एवं जांजगीर चांपा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? आपको यहाँ पर सी है, रायगढ़ एवं जांजगीर चांपा को केलो परियोजना से यहाँ पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध होती है, लाभ मिलता है। छत्तीसगढ़ राज्य में कितने वन परियोजना मंडल हैं? तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? डी सात वन परियोजना मंडल स्थित है। ये 2016 के समय की बात है। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य के कितने वन मंडल में होम हर्बल गार्डन की स्थापना की गई है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी इसका सही आंसर है, जो कि सात वन मंडल की यहाँ पर स्थापना की गई है, हर्बल वन मंडल की। नेक्स्ट है, संयुक्त वन प्रबंधन के अंतर्गत कितना क्षेत्र छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत आता है? तैंतीसवां क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको यहाँ पर वन विभाग के एग्जाम के लिए, रेंजर एसएफ एग्जाम के लिए आपको वन से संबंधित क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि वन के बारे में यहाँ पर लगभग पाँच से छः प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप उसकी तैयारी अच्छे से करके जाइएगा। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य में धान के बाद दूसरे प्रमुख अनाज की कौन सी फसल है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी मक्का।
नेक्स्ट है पैंतीसवें क्वेश्चन, पंचायत राज क्रिया क्रियाकलाप पर निम्नांकित समितियां पर आरोही क्रम बताइए। यहाँ पर पंचायती राज क्रियाकलापों पर निम्नांकित समितियों का आरोही क्रम बताना है। तो यहाँ पर आपको बढ़ते क्रम बताना है। तो इसका पैंतीस का सही आंसर आपको हो जाएगा C A B C D, आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट है कुरसेल घाटी किस जिले में स्थित है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी नारायणपुर जिले में स्थित है कुरसेल घाटी। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया है पांच ऑप्शन, पहले आपका पांच ऑप्शन था A B C D E, अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहले आपको पाँच रहता था तो उसमें ज़्यादा दिक्कत होता था, अब यहाँ पर चार आपका ऑप्शन रहेगा और माइनस मार्किंग भी वन थर्ड यहाँ पर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट है सैंतीसवें क्वेश्चन, नडापल्ली गुफा किस जिले में स्थित है? तो यहाँ पर पांच ऑप्शन दिया गया है, A Kanker, B Kondagaon, C Narayanpur, D Bijapur. तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी बीजापुर में स्थित है नडापल्ली गुफा। नेक्स्ट है 2014 तक छत्तीसगढ़ के कितने स्थानों को पुरातात्विक दृष्टि से चिन्हित किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी 117 स्थानों को यहाँ पर चिन्हित किया गया था छत्तीसगढ़ पुरातात्विक विभाग के द्वारा। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का गठन कब किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर 2002 को छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का गठन किया गया था। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर चालीसवें क्वेश्चन, वर्ष 2013-14 में छत्तीसगढ़ सरकार का योजनागत व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत रहा है? तो उसका सही आंसर क्या होगा? डी चौवन दशमलव चार चार प्रतिशत रहा है। नेक्स्ट है निम्नांकित में से छत्तीसगढ़ गीतकार कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? लक्ष्मण मस्तूरिया, जो कि गीतकार है। बाकी आपका यहाँ पर सब लेखक हैं। तो छत्तीसगढ़ को आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, पूरा सिलेबस कवर करना पड़ेगा, हर टॉपिक से यहाँ पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ में आभूषण पहुंची शरीर के किस अंग में पहने जाते हैं? आपको छत्तीसगढ़ कल्चर, कलाकृति, लेखक, गीतकार, समस्त पूरे छत्तीसगढ़ आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, तभी आपका कवर हो पाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ में आभूषण पहुंची शरीर के किस अंग में पहने जाते हैं? तो उसका सही आंसर क्या होगा? बी हाथ में पहने जाते हैं। नेक्स्ट है पंथी गीत किस समाज में गाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा सी सतनामी समाज। उसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्मश्री सम्मानित छत्तीसगढ़ के कवि कौन है? चौवालीसवां प्रश्न है, पद्मश्री सम्मानित छत्तीसगढ़ के कवि कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए मुकुटधर पांडे। नेक्स्ट है राउत नृत्य में क्या गाते हैं? तो सभी को पता होगा, यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? दो बीच दोहे। राउत नृत्य में क्या गाए जाते हैं? दोहे गाए जाते हैं।
पंचायत समिति के सदस्य, यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित होते हैं, ग्राम पंचायत के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित, खंड विकास अधिकारी द्वारा मनोनीत या दलीय अध्यक्ष द्वारा मनोनीत। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर बी, ग्राम पंचायत के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित किया जाते हैं। यहाँ पर निम्नलिखित में से किसने स्थानीय स्वशासन को भारत में लागू किया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बी, लॉर्ड रिपन ने स्थानीय स्वशासन को यहाँ पर लागू किया गया था। नेक्स्ट है, राज्यपाल की नियुक्ति की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर कनाडा, कनाडा से ली गई है राज्यपाल की नियुक्ति की अवधारणा। नेक्स्ट है, किस वर्ष दुर्ग जिले का विभाजन कर राजनांदगांव जिला बना था? तो इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? सी, 1973 में दुर्ग जिले का विभाजन कर राजनांदगांव यहाँ पर बना था। नेक्स्ट है, राज्य सचिवालय के प्रशासन में मंत्रिमंडल को जाने वाली सभी फाइलें किसके माध्यम से जानी आवश्यक है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? मुख्य सचिव के माध्यम से सभी फाइलें यहाँ पर प्रशासन में मंत्रिमंडल को जाती हैं। दोस्तों इस तरह के यह प्रश्न थे छत्तीसगढ़ से संबंधित, तो आप अच्छे से छत्तीसगढ़ की तैयारी करिए। ये आपका फर्स्ट पेपर में रहता है Acf रेंजर का। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको हिंदी का प्रश्न और छत्तीसगढ़ी और अंग्रेजी के प्रश्न देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह आपको पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों चैनल में ऐसे ही बने रहिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।